हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का प्री बोर्ड का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसका विज्ञान का पेपर वायरल हो चुका है। यही पेपर प्रत्येक स्कूल में आने वाला है, तो इस पेपर का आप संपूर्ण हल देख के आप प्री बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाएं। फ्रेंड्स देखिए, आपका जो विज्ञान का पेपर है इसको हल करने के लिए तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है और पूर्णांक जो रहेगा आपका सत्तर नंबर का रहेगा। और इस पेपर को देख के आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका प्री बोर्ड का जो पेपर है कैसा पेपर आने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं। इस निर्देश के बारे में आप सभी को प्रत्येक पेपर में बता चुके हैं, इस निर्देश को आप ज़रूर पढ़ लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे प्रश्न को देखते हैं, देखिए इसके निर्देश को आप पढ़ लीजिए, ठीक है। चलिए सीधे प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ से खंड अ स्टार्ट होता है, ठीक है, जिसमें उपखंड क है, जिसमें टोटल क्या होगा कि खंड क, उप उपखंड क, उपखंड ख, उपखंड ग, तीन गो होंगे, ठीक है, क, ख और ग, ठीक है। इन तीनों को मिलाकर टोटल बीस बहुविकल्पी प्रश्न है, जिसमें प्रत्येक एक एक नंबर का प्रश्न रहेगा। देखिए आपके सामने जो पहला नंबर का सवाल क्या है कि किसी अवतल दर्पण द्वारा वस्तु के आकार के बराबर, देखिए यहाँ पे शब्द को ध्यान दीजिए, वस्तु के आकार के बराबर वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब बनता है। यहाँ पे क्या है कि अवतल दर्पण है, ठीक है। ऑप्शन है फोकस पर, फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में रखा जाएगा, वक्रता केंद्र पर या वक्रता केंद्र के आगे। देखिए आपको जो वस्तु के आकार के बराबर यदि प्रतिबिंब बन रहा है तो वो होता है वक्रता केंद्र पर। यदि वस्तु को कहाँ रखेंगे, वस्तु को वक्रता केंद्र के ऊपर रखते हैं तो वस्तु के आकार के बराबर वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब मिलता है। देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। फ्रेंड्स जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल आपका क्या है कि श्वेत प्रकाश की किरण के प्रिज्म से गुजरने पर किस रंग का न्यूनतम विचलन होता है। यहाँ पे पूछा है आपसे न्यूनतम विचलन, तो न्यूनतम विचलन सबसे कम, देखिए यहाँ पे दो शब्द याद रखिएगा, न्यूनतम विचलन तो आपका लाल का होता है, किसका होता है, लाल का, और अधिक किसका होता है, अधिक जो होता है आपका बैगनी का होता है, किसका, बैगनी का, बैगनी, ठीक है। तो देखिए कम जो होता है लाल का और अधिक किसका होता है, बैगनी का। तो यहाँ पे न्यूनतम पूछा है तो न्यूनतम किसका है, तो लाल का। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। तीसरा नंबर देखिए कि एक अवतल लेंस का प्रयोग में आता है, यानी अवतल लेंस का प्रयोग कहाँ पे करते हैं, तो आवर्धक लेंस के रूप में करते हैं, कार के पीछे की ओर की वस्तु को देखने के लिए करते हैं, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए चश्मे में करते हैं, या साधारण कैमरे में करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपसे क्या कहा है, अवतल लेंस का प्रयोग, ठीक है। देखिए अवतल लेंस का प्रयोग जो होता है निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए चश्मे में करते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि कार के पीछे की ओर की वस्तु को देखने के लिए कौन सा लेंस प्रयोग करते हैं, तो उत्तल लेंस करते हैं। कौन सा लेंस, उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं ना।
तो कार के पीछे का दृष्टि देखना है, वस्तु को प्रतिबिंब देखना है तो कौन सा लेंस? उत्तल लेंस। और अवतल लेंस का प्रयोग निकट दृष्टि दोष में करते हैं। इसके अलावा उत्तल लेंस का प्रयोग दूर दृष्टि दोष को दूर करने में भी प्रयोग करते हैं। दूर दृष्टि दोष को यदि दूर करना है तो चश्मे में आपको क्या करना है, उत्तल लेंस का प्रयोग करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए आपका चौथा नंबर का सवाल क्या है कि आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है, ठीक है। ऑप्शन है पक्ष्माभी, मांसपेशियां या नेत्र लेंस या पुतली या कार्निया करता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आँख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है, तो वो करता है आपका पुतली। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। सातों पांचवा नंबर का देखिए कि विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति का सही सूत्र आपको बताना है कि सही सूत्र इसका क्या होगा। देखिए विद्युत विद्युत शक्ति का जो फार्मूला होता है आपका होता है आई स्क्वायर आर होता है, इसके अलावा वी स्क्वायर अपन आर होता है, ठीक है, या इसके अलावा वी आई, ये तीन फार्मूला होते हैं। यहाँ पे देखिए आई स्क्वायर आर चाहिए तो ऑप्शन में देखिए आई स्क्वायर आर कहाँ पे, तो देखिए ये बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, P equal to I square R होगा। छठवां नंबर का सवाल देखिए कि किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र होता है। देखिए परिनालिका का मतलब क्या होता है कि इस प्रकार से परिनालिका होता है और इस पर क्या होता है कि वायर इस प्रकार से लिपटे होते हैं, ठीक है, कॉपर का वायर। इसमें जब धारा जाता है तो उसमें चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो इस चुंबकीय क्षेत्र को पूछ रहा है कि किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के जो भीतर यानी इसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, तो इसके अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है प्रत्येक स्थान पर क्या होता है, बराबर होता है, यानी समान होता है, एक समान होता है ना। यहाँ पे चलिए ऑप्शन को पढ़ते हैं। ऑप्शन दिया आएगा शून्य होता है, सभी बिंदुओं पर समान होता है। तो देखिए सभी बिंदुओं पर क्या होता है, समान, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र जो होता है सभी बिंदुओं पर एक समान होता है। अगला देखिए सातवां नंबर का सवाल क्या है कि भारत में प्रत्यावर्ती धारा आपूर्ति की आवृत्ति कितनी होती है। तो आवृत्ति आप याद रखिएगा, जो भारत में जो आवृत्ति होती है कितना होता है, पचास हर्ट्स होता है। देखिए ना, हर्ट्स को सिंबल एच जेड से दिखाते हैं, पचास हर्ट्स होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अब यहाँ पे देखिए आपका उपखंड ख स्टार्ट होता है, जिसमें रसायन विज्ञान के सभी सवाल है। किसके सवाल है? रसायन विज्ञान के, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आठवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि आर्सेनिक तत्व, यहाँ पे पूछ रहा है कि आर्सेनिक किस प्रकार का तत्व है। तो देखिए ऑप्शन दिया है धातु होगा, अधातु होगा, उपधातु होगा या निष्क्रिय गैस है, ठीक है। देखिए आर्सेनिक जो है आपका ये एक उपधातु है, कौन सा है? तो उपधातु। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला। इसके अलावा उपधातु के अंतर्गत याद रखिएगा एक सिलिकॉन याद रखिएगा, एक जर्मेनियम। तो सिलिकॉन हुआ, जर्मेनियम हुआ, आर्सेनिक क्या होते हैं? एक उपधातु होते हैं, ठीक है। इसके अलावा अधातु के अंतर्गत याद रख सकते हैं, जैसे फास्फोरस हुआ, सल्फर हुआ, इस प्रकार से याद रख सकते हैं, एक अधातु होता है।
धातु के अंतर्गत आप याद रख सकते हैं कि जैसे सोडियम हुआ, मैग्नीशियम हुआ, कॉपर हुआ, ठीक है, एल्युमिनियम हुआ, आयरन हुआ, ये सभी क्या है आपके धातु हैं। जबकि निष्क्रिय गैस के अंतर्गत, निष्क्रिय जो तत्व होते हैं उसके अंतर्गत आपका हीलियम, ठीक है, हीलियम आ जाता है, नियान आ जाता है, ठीक है। तो ये सभी तत्व जो होते हैं क्या होते हैं, निष्क्रिय होते हैं। तो सभी प्रश्नों को आपको एक जगह बता दिए हैं, आप इन सभी प्रश्नों को याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए नौवां नंबर का सवाल क्या है कि निम्नलिखित में से प्रोपेन है, ठीक है, प्रोपेन कौन सा इसमें से है। देखिए प्रोपेन का देखिए होता है कि प्रोपेन में कार्बनों की संख्या कितना होता है, तो प्रोपेन में देखिए आपका होता है सी, ठीक, सी थ्री एच एट होता है। कितना होता है, सी थ्री एच एट, यानी प्रोपेन में कार्बनों की संख्या कितना होता है, तीन होता है। अब इसमें देख लीजिए कार्बनों की संख्या, देखिए एक दो तीन, तो तीन कार्बन हुआ ना, इसका सही जवाब क्या होगा प्रोपेन का, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा देखिए मिला लीजिए, इसे एक दो तीन चार कार्बन हो गया तो ये तो होगा नहीं, एक दो तीन चार पाँच कार्बन होगा तो ये भी नहीं होगा। देखिए यहाँ पे एक दो तीन और दो यहाँ पे पाँच हो गया तो ये भी ऑप्शन में नहीं होगा। तो प्रोपेन में क्या होता है, कार्बनों की संख्या टोटल तीन होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा आपका। दसवां नंबर का सवाल देखिए कि निम्नलिखित अभिक्रिया किस प्रकार की है, जैसे F E two O three plus two A L, A L two O three plus two F E होता है। यानी कि यहाँ से क्या कर रहा है कि एफ ई विस्थापित हो रहा है और एल्युमिनियम इसका स्थान ग्रहण कर ले रहा है, इसको क्या कर रहा है, विस्थापित कर रहा है। यहाँ पे कौन सा अभिक्रिया होगा, तो विस्थापन अभिक्रिया होगा। कौन सा अभिक्रिया होगा फ्रेंड्स, तो विस्थापन अभिक्रिया होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारहवां नंबर का कि आधुनिक आवर्त सारणी में दाहिने से बढ़ने पर, यानी बाएं से दाहिने साइड इस साइड जाते हैं आवर्त में, तो उस समय आपको क्या होता है, तो उस समय आपकी त्रिज्या देखिए त्रिज्या घटती है और धात्विक प्रकृति जो जो होती है, धात्विक प्रकृति जो होती है ये भी घटती है। तो त्रिज्या भी घटता है और धात्विक प्रकृति भी घटता है। तो आप सुन के देखिए परमाणु त्रिज्या तथा धात्विक प्रकृति दोनों क्या होती है, घटती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर का देखिए बारहवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि कॉलम ए हुआ और कॉलम बी, इन दोनों का आपस में क्या करना है, मिलान करना है कि कॉलम ए और कॉलम बी का कौन सा होगा, ठीक है। जैसे एसिटिक अम्ल है, एसिटिक अम्ल का प्रयोग कहाँ पे करते हैं, देखिए एसिटिक अम्ल का जो प्रयोग होता है किसमें करते हैं, सिरका के निर्माण में करते हैं। कहाँ पे करते हैं, सिरका के निर्माण में। और एथेनॉल का प्रयोग कहाँ पे करते हैं, एथेनॉल का प्रयोग जो होता है विकृतिक विकृतिकृत स्प्रिट बनाने, कहाँ पे करते हैं, स्प्रिट बनाने में, ठीक है। और कास्टिक सोडा का प्रयोग साबुन के निर्माण में करते हैं। अपमार्जक का उपयोग जो करते हैं कपड़ा साफ करने में। देखिए ए का तीसरा है, तो यहाँ पे चलिए ऑप्शन को देखते हैं। देखिए ऑप्शन यहाँ पे है, ए का तीसरा, देखिए ए का तीसरा इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन तो इसी तरह हटा दीजिएगा, ए का तीसरा इसमें है। फिर देखिए बी का कौन सा है, सेकंड वाला ना, तो देखिए बी का सेकंड इसमें नहीं है, देखिए बी का सेकंड इसमें भी नहीं, तो ये भी ऑप्शन कट जाएगा, ये भी ऑप्शन कट जाएगा। बी का सेकंड देखिए यहाँ पे है ना, तो ये वाला सवाल आपको क्या हो जाएगा, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो बारहवां का डी वाला ऑप्शन करेक्ट होएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए तेरह नंबर का सवाल क्या है कि 25 सेंटीग्रेड ताप पर शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो शुद्ध जल का पीएच मान पूछा है तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? सात होता है। कितना होता है आपका? शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा सात जो पीएच मान होता है एक उदासीन का, ये ऑप्शन पूछता है कि उदासीन का पीएच मान कितना होता है, तो उदासीन का पीएच मान सात होता है। यदि सात से कम जीरो से अधिक होता है तो ये किस में आता है? आपका अम्ल में आता है। क्या होता है? इसे अम्ल के अंतर्गत रखे जाते हैं, यानी अम्ल का पीएच मान सात से कम और जीरो से अधिक होता है। इसके अलावा सात से अधिक चौदह से कम होगा तो ये होता है आपका क्षार का पीएच मान। ठीक है, तो सभी ऑप्शन को आपको बता दिए, ये आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है उपखंड ग। ठीक है, अब उपखंड ग में देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है जीव विज्ञान। क्या है आपका? जीव विज्ञान। ठीक है, देखिए जीव विज्ञान के जो चौदह नंबर का प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम के दौरान क्या नहीं होता है, यानी जब प्रकाश संश्लेषण पेड़ पौधे में होता है तो उस समय क्या नहीं संश्लेषित होता है। देखिए जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड संश्लेषित होता है, जल होता है और ग्लूकोज होता है, लेकिन यहाँ पे पूछा है नहीं, तो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम के दौरान क्या संश्लेषित नहीं होता है, तो वो ऑक्सीजन नहीं होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर का कि पित्त का संश्लेषण होता है, तो पित्त का संश्लेषण कहाँ पे होता है? तो पित्त का संश्लेषण आपका यकृत में होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सोलहवां नंबर देखिए कि मानव हृदय में कोष्ठकों की संख्या कितना होता है? तो मानव हृदय में जो कोष्ठकों की संख्या कितना होता है? टोटल चार होता है। देखिए ऑप्शन में दिया है चार होगा, दो होगा, छः होगा, आठ होगा। तो मानव हृदय के कोष्ठकों की संख्या टोटल कितना है? तो चार है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए सत, सत्रह नंबर का सवाल क्या है आपका कि पुनरुद्भवन होता है, यानी पुनरुद्भवन किसमें होता है? प्लेनेरिया में, लेकिन हाइड्रा में नहीं होता है। हाइड्रा में लेकिन प्लेनेरिया में नहीं होता है। पैरामीशिया में लेकिन हाइड्रा में नहीं होता है। देखिए यहाँ पे पुनरुद्भवन पूछा है ना, तो पुनरुद्भवन जो होता है आपका प्लेनेरिया और हाइड्रा दोनों में होता है। देखिए आप डी वाला ऑप्शन को देखेंगे तो हाइड्रा और प्लेनेरिया दोनों में दिया है, तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। ठीक है, अगला नंबर अट्ठारह नंबर का सवाल देखिए कि पत्तियों द्वारा कायिक प्रजनन होता है, यानी पत्तियों के द्वारा कायिक प्रजनन किसमें होता है? ब्रायोफिलम में, आलू में, चने में या गुलाब में। तो पत्तियों द्वारा जो कायिक प्रजनन होता है ये अजूबा में होता है, ब्रायोफिलम में। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। ठीक है, अब देखिए उन्नीस नंबर का सवाल क्या है कि डार्विन प्रसिद्ध थे, तो जीवन की उत्पत्ति ऑप्शन दिया है। इसके अलावा प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत, अनुवांशिक अनुवांशिक विज्ञान हेतु, जैव विविधता हेतु। तो देखिए डार्विन जो प्रसिद्ध थे प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत से संबंधित थे, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा।
बीसवां नंबर देखिए कि किस देश को पवनों का देश कहा जाता है? तो पवनों का देश जो कहा जाता है डेनमार्क को, को कहा जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, आपके जो बीस नंबर के जो बहुविकल्पी प्रश्न थे वो कंप्लीट हो गए। अब स्टार्ट होता है खंड ब, जिसमें उपखंड क होगा, जिसमें आपके भौतिक विज्ञान से सभी संबंधित सवाल हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए इक्कीस नंबर का सभी सवालों को बता देते हैं, इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। यदि डिटेल में वीडियो देखना है तो आप जाके प्लेलिस्ट से इसका डिटेल वीडियो आप देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए पहला इक्कीस नंबर का सवाल क्या है कि ये आपका चार नंबर का रहेगा कि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर, इसके सामने एक वस्तु 15 सेंटीमीटर दूरी पर रखी है, प्रतिबिंब की स्थिति बताइए, इसका किरण आरेख भी बनाइए। टोटल कितने नंबर का है? चार नंबर का है। बाईसवां नंबर देखिए, प्रतिबिंबों को बना बनने को दर्शाने वाला किरण आरेख आपको बताना है। जैसे पहला आपका है कि वस्तु अभिसारी लेंस के सामने एफ और प्रकाशिक केंद्र ओ के बीच रख के आपको प्रतिबिंब बनाना है। इसके अलावा वस्तु, जैसे वस्तु को कहाँ पे रखना है, फोकस और फोकस की दुगुनी दूरी टू एफ के बीच में रख के उसका प्रतिबिंब बनाना है, ठीक है। यह भी आपका कितना नंबर का, चार नंबर का प्रश्न था। अगला देखिए तेईस नंबर का क्या है, नीचे दिए गए परिपथ चित्र में दस ओम, चालीस ओम, तीस ओम, बीस ओम और साठ ओम के पांच प्रतिरोध एक बारह वोल्ट की बैटरी से दिखाए दिखाए अनुसार जुड़े हैं, तो गणना करना है। तो देखिए यहाँ पे चित्र में आपको दिखाया है, इस चित्र को हल करके आपको क्या करना है कि कुल प्रतिरोध ज्ञात करना है। इसके अलावा प्रवाहित संपूर्ण धारा आपको ज्ञात करना है। टोटल कितने नंबर का प्रश्न है, चार नंबर का। तो इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स। इसका संपूर्ण हल देखना चाहते हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट से विज्ञान का जो प्लेलिस्ट बनाया गया है उससे जाके आप इस वीडियो को पूरा संपूर्ण हल देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आपका अगला नंबर का सवाल चौबीस नंबर का, इस इस सवाल को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। इसके अलावा विद्युत जनित्र, तो देखिए ये आपके कोर्स से हट गया तो इसको आप छोड़ दीजिएगा, ठीक है। ये छः नंबर का प्रश्न पूछा जाता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ से स्टार्ट हो उपखंड ख, ख में क्या है, रसायन विज्ञान के सभी सवाल हैं। इसमें देखिए आपको 25 नंबर का सवाल है कि आईयूपीएसी नाम लिखना है। देखिए चार प्रश्न दिए हैं, टोटल कितने नंबर का, चार नंबर का आईयूपीएसी। जैसे नियोपेंटेन का आईयूपीएसी तैयार कर लीजिए, द्वितीय ब्यूटिल एल्कोहल का, ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड का, एसिटिलीन का, इन सब का आईयूपीएसी आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपका 26 नंबर का सवाल क्या है, आधुनिक आवास सारणी में कुल कितने वर्ग तथा आवर्त हैं। तो ये आप प्रश्न छोड़ दीजिएगा, इस प्रश्न को मत तैयार कीजिएगा। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, 27 नंबर का, क्या होता है जब केवल संतुलित रासायनिक समीकरण आपको लिखना है, टोटल छः नंबर का है। देखिए चूने के पानी में देर तक सी ओ टू गैस प्रवाहित की जाती है तो क्या बनेगा, इसका रासायनिक समीकरण आपको लिखना है। इसके अलावा आपको तैयार करना है कि शुष्क चूने की अभिक्रिया शुष्क सी एल टू गैस से कराई जाती है, तो इस प्रश्न को आपको तैयार कर लेना है। जिप्सम को गर्म करने पर क्या मिलता है, इसको साथ में समीकरण आपको सिर्फ क्या करना है कि रसायन संतुलित रासायनिक समीकरण ही लिखना है, ठीक है।
अब देखिए अगला क्या है कि सोडियम धातु की जल से अभिक्रिया कराई जाती है, तो इस सब का क्या करना था, चार प्रश्न था, सबका रासायनिक समीकरण लिखना था। अथवा में देखिए, अथवा में दिया है कि आपको क्या करना है कि टिप्पणी लिखना है, जैसे भर्जन क्या होता है, उभय अपघटन क्या है, संक्षारण क्या है, इसके बारे में आपको टिप्पणी लिखना है। इसके अलावा देखिए उपखंड ग, उपखंड ग में 28 नंबर का सवाल है, नाभिकीय तथा समुद्री ऊर्जा ऊर्जा पर टिप्पणी लिखना है। टोटल कितने नंबर का, चार नंबर का है। यहाँ से उनतीस समजात तथा समवृत्ति अंगों को समझाइए, प्रकाश संश्लेषण एक विवरण दीजिए, मानव में मादा जनन तंत्र का क्या करना था, वर्णन करना था। इसके अलावा अथवा में देखिए दिया है आपका कि प्राकृतिक, देखिए प्राकृतिक संसाधनों के संपोषित प्रबंध पर एक निबंध लिखना था, टोटल छः छः नंबर का। तो ये पूरा संपूर्ण आपका पेपर था। जिस प्रश्न को बोलेंगे छोड़ दीजिए, उस प्रश्न को मत तैयार कीजिएगा। इसके अलावा सभी प्रश्नों को तैयार करके आप बोर्ड के एग्जाम हो चाहे प्री बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हो, आप इन प्रश्नों को तैयार करके जरूर जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।